अथ श्रीयोगवासिष्ठे निर्वाणप्रकरणस्य उत्तरार्धे षड्विंशाधिकशततमः सर्गः। श्रीराम उवाच। अनन्तरं मुनिश्रेष्ठ कुर्वन्तः किं विपश्चितः। आसंस्तेषु दिगन्तेषु सद्वीपाब्धिवनाद्रिषु। श्रीवसिष्ठ उवाच। शृणु किं वृत्तमेतेषां तात तत्र विपश्चिताम्। तालीतमालमालाढ्य द्वीपाद्रिवनचारिणाम्। क्रौञ्चद्वीपगिरेरेको विपश्चित् पश्चिमे तटे। कटेनाद्रितटे पिष्टः करिणा कमलं यथा। द्वितीयो नभसा नीतो रक्षसा भिक्षताङ्गकः। निक्षिप्तो बाडवे वह्नौ तत्र भस्मत्वमागतः। तृतीयस्त्रैदशं देशं नीतो विद्याधरेण वै। गतो प्रणामकुपितो शक्रशापेन भस्मताम्। चतुर्थश्चतुरं गच्छन् कुशद्वीपगिरेस्तटे। दुर्वारेण नदीकच्छे मकरेणाष्टधा कृतः। इति ते पञ्चतां प्राप्ता दिङ्मुखेष्वाकुलाशयाः। क्षये चतुर्षु चत्वारो भूपाला लोकपालवत्। अथ तेषां ददर्शासौ व्योम्न्येव व्योमरूपिणां संवित्प्राक्तनसंस्काराद् व्योमात्मावनिमण्डलम्। सप्तद्वीपाब्धिवलयं पुरपत्तनभूषणं सुरशैलशिरः पीठं ब्रह्मलोकशिरोमणिम्। चन्द्रार्कबिम्बनयनं तारामुक्ताकलापकं विलोलमेघवसनं नानावनतनूरुहम्।
देहान् विपश्चितां संविद्ददर्श चतुरोऽपि सा। प्राग्वत्कल्पपरावृत्तौ द्यौर्दिगन्ता निवाततान्। आतिवाहिकसंवित्तेस्ते व्योम्नि व्योमतात्मकाः। आधिभौतिकदेहत्व भावान् ददृशुरग्रतः। अस्यात्मकत्वे विद्येयं कियती स्यादितीक्षितुम्। चत्वारोऽपि प्रवृत्तास्ते संस्कारवशतः पुरः। दृश्यदर्शनयोरुर्वीमण्डलानुभवाकृतेः निष्ठां द्रष्टुमविद्याया भ्रेमुर्द्वीपान्तराणि ते। द्वीपसप्तकमुल्लङ्घ्य स महार्णवसप्तकम् विपश्चित् पश्चिमः प्राप घनभूमौ जनार्दनम्। तस्मादनुपमं ज्ञानं समासाद्य दिगन्तरे तस्मिन्नेव समाधाने सोऽतिष्ठद्वर्षपञ्चकम्। ततो देहं परित्यज्य चित्ते सत्तामुपागते स तत्प्राण इवाकाशं परं निर्वाणमाययौ। पूर्वः पर्वणि शीतांशु बिम्बपार्श्वे स्थितं वपुः। चिन्तयंश्चिरमुन्नष्ट देहश्चन्द्रपुरे स्थितः। दक्षिणः शाल्मलिद्वीपे राज्यमुत्सन्नशात्रवः। करोत्यद्यापि न सतो विस्मृतान्यभिनिश्चयः। उत्तरस्तरलास्फालकल्लोले सप्तमाम्बुधौ सहस्रमेकं वर्षाणामुवास मकरोदरे। मकरोदरमांसाशी मृते मकरनायके। मकरोदरतोऽब्धेश्च निर्गतो मकरो यथा।
ततोऽशीतिसहस्राणि योजनानां घनावनिं हिमकल्पजलाम्भोधेरुल्लङ्घ्य सुघनोदरीम्। प्राप्तो दशसहस्राणि योजनानां महामहीं सौवर्णीं सुरसञ्चारसरणिं मृतवानसौ। तस्यां भूमौ च मध्ये च विपश्चिन्नाकितामगात्। उत्तमामग्निमध्यस्थं क्षणात् काष्ठमिवाग्निताम्। प्रधानदेवो भूत्वासौ लोकालोकगिरिं गतः। अस्य भूमण्डलतरो रालवालमिव स्थितम्। स पञ्चाशत्सहस्राणि योजनानां समुन्नतः। आलोकलोकाचाराढ्यो भाग एकोऽस्य नेतरः। लोकालोकशिरः प्राप्तं तारकामार्गसंस्थितम्। अधः स्थिता अपश्यंस्तमुच्चनक्षत्रशङ्कया। तस्मात् प्रदेशात् तत्पारे तमस्तस्य महागिरेः। चतुर्दिक्कं महाखातं नभः शून्यमनन्तकम्। ततो भूगोलकोऽयं हि समाप्तो वर्तुलाकृतिः। नभः शून्यं महाखातं ततस्तिमिरपूरितम्। तत्रालिकज्जलतमालनभोऽन्तराल नीलं तमो न च मही न च जङ्गमादि। नालम्बनं न च मनागपि वस्तु जातं किञ्चित् कदाचिदपि सम्भवतीति विद्धि। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्ते मोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणे उत्तरार्धे अविद्योपाख्यानान्तर्गत विपश्चिज्जन्मान्तराचरणं नाम षड्विंशाधिकशततमः सर्गः।
अथ सप्तविंशाधिकशततमः सर्गः। श्रीराम उवाच। भगवन् कथयैतन्मे कथं भूगोलकं स्थितम्। कथमृक्षगणो याति लोकालोकः कथं गिरिः। श्रीवसिष्ठ उवाच। यथा सङ्कल्परचिता शिशोर्व्योमनि तिष्ठति। वीटाचिन्मात्रबालेन कल्पितो भूस्तथाम्बरे। यथा तिमिरिकाक्षाणां केशचन्द्रादिदर्शनम् चिदाकाशस्य सर्गादौ तथा पृथ्व्यादिदर्शनम्। यथा सङ्कल्पनगरं धार्यमाणं न दृश्यते। धार्यते धार्यते मा च तथोर्व्यनुभवश्चितेः। यद्यथा यावदाभाति चिति चित्वात् स्वभावतः तत्तथा तावदाभाति तत्र तत्र तदात्मकम्। तिमिराक्रान्तनेत्रस्य केशोण्ड्रकमिबाम्बरे चिन्मात्रस्य महीगोलो यो भातः स तथा स्थितः। ऊर्ध्वं वहन्त्यः सरितस्तदधस्ताद्धुताशनः चिति चेत् स्वप्नवद्भाति तत्तथा तत्स्थितं भवेत्। तस्मात् पतन्ती भूर्भाता पतत्येवानिशं जगत्। उत्पतन्ती तु चिद्भाता तथा नानात्मिका भवेत्। स्तब्धभाता स्थिता स्तब्धा सा लोका तु प्रकाशिनी। निरालोका निरालोकलोकानामात्मनि स्थिता। चिद्भानैकानुसारेण ताराचक्रं तथा मही। असदेव सदैवेदं भातीदमविखण्डितम्। आलोकालोकमेवाथ नभः खातं ततो महत्। तम एकार्णवाकारं स्थितं तत्र क्वचित् क्वचित्। दूरत्वाद्वृक्षचक्रस्य करालत्वान्महागिरेः। क्वचित्तमः क्वचित्तेजस्तत्रैवाचत्वरेऽपि च। लोकालोकगिरेः पारे स्थितादाकाशमण्डलात्। दशदिक्कं सुदूरेण ऋक्षचक्रं विवर्तते। आपातालदिवो नद्ध मृक्षचक्रं तदम्बरे। दशदिक्कं प्रसरति पतदूर्ध्वादृतेभितः। भूलोकमेव पातालयुतं नक्षत्रमण्डलं पर्येति लोकलोकान्ते नान्यच्चित्कल्पनाच्च तत्। सलोकालोकभूलोक द्विगुणात् खादनन्तरम् पक्वाक्षोटस्य भिस्सेव स्थितं नक्षत्रमण्डलम्। द्विगुणा नभसस्तस्मादृक्षचक्रस्य पुष्टता दशदिक्कं विसरतो बिल्वत्वक्सदृशस्थितेः। संविद्घनस्य कचनं यादृशं कल्पनात्मकम् यदित्थं सन्निवेशेन नन्वियं जागती स्थितिः। नक्षत्रचक्राद्विगुणं ततोऽन्यद् विद्यते नभः। तच्च क्वचित् प्रकाशाढ्यं क्वचित् सान्द्रतमोमयम्। पर्यन्ते तस्य नभसः स्थितं ब्रह्माण्डखर्परम्। एकमूर्ध्वे परमधो गगनं मध्यमेतयोः। योजनानां कोटिशतं पुष्टं वज्रदृढं च तत्। स्थितं संवेदनमयं व्योम्नि व्योममयात्मकम्।
सर्वदिक्कं महागोले नभसि स्वर्गतारकम्। किमत्रोर्ध्वमधः किं स्यात् सर्वमूर्ध्वमधश्च वा। पतनमुत्पतनं गमनं स्थितं चित इति स्फुरितं न तु वस्तु तत्। पतनमस्ति न चोत्पतनं न वा गमनमागमनं स्थितमित्यपि। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणस्य उत्तरार्धे अविद्योपाख्यानान्तर्गत विपश्चिदुपाख्याने भूगोलनिर्णयो नाम सप्तविंशाधिकशततमः सर्गः। अथ अष्टविंशाधिकशततमः सर्गः। श्रीवसिष्ठ उवाच। अस्मदादेर्जनस्यैतत् प्रत्यक्षं नानुमानिकम् शुद्धबोधशरीरेण नाधिभौतिकरूपिणा। एतदस्मज्जगत्स्वप्ने नान्येषु कथितं मया। अन्येष्वस्ति जगत्स्वप्नेष्वेवमन्यापि च स्थितिः। जगत्स्वप्नेषु चान्येषु संस्थानकथनेन किम् नह्यौपयोगिकादन्या कथा भवति धीमताम्। सर्वेषामुत्तरे मेरुर्लोकालोकश्च दक्षिणे। येषामित्यनुमाशेष भूतौघे तेन पण्डिताः। प्रत्यक्षमेतदन्येषां यत्र तेऽन्ये जगद्भ्रमाः। नास्माकं विषये ते हि तथा संस्थानशोभिनः। सर्वेषामुत्तरे मेरुर्लोकालोकश्च दक्षिणे। सप्तद्वीपनिवासानां नान्येषामिति निश्चयः।
प्रकृतं शृणु हे राम तद्ब्रह्माण्डकवाटकम् यत्प्रमाणं ततो वारि बाह्ये दशगुणं स्थितम्। तद्ब्रह्माण्डकवाटं तु तृणं तृणमणिर्यथा धत्ते वारि स्वभावेन नित्यं कल्पकरत्नवत्। सर्वेषामेव भावानां स्थितः कल्पकरत्नवत्। सर्वदा पार्थिवो भागस्तेनात्रैते पतन्त्यलम्। जलाद्दशगुणं बाह्ये स्थितं तेजो निरिन्धनम्। आकाशविशदं शान्तस्तब्ध ज्वालोदरोपमम्। तस्माद्दशगुणो बाह्ये संस्थितो वायुरायतः। वायोर्दशगुणं बाह्ये व्योम तिष्ठति निर्मलम्। ततः परतरं शान्तं ब्रह्माकाशमनन्तकम्। न प्रकाशं न च तमो महाचिद्घनमव्ययम्। अनादिमध्यपर्यन्ते तस्मिन् ब्रह्म महाम्बरे महाचिन्नाम्नि सर्वात्मन्ययो निर्वाणरूपिणी। ब्रह्माण्डानां तादृशानां दूरे दूरे पुनः पुनः मिथो लक्षाणि लक्षाणि कचन्त्युपरमन्ति च। न किञ्चित् कचयत्यत्र समे कचन रूपिणी। तादृङ्मयं तथा रूपं तदात्मन्येव संस्थितम्। एष ते कथितः सर्वो दृश्यानुभवनक्रमः। अधुना शृणु किं वृत्तं लोकालोके विपश्चितः। स्वभ्यस्तपूर्वसंस्कार विलसन्निश्चयेरितः। लोकालोकगिरेर्मूर्ध्नस्तमः शुभ्रं पपातसः। ददर्श तत्र शिखर प्रतिमैर्विहगैर्बपुः। विकर्तितं मनोदेहं प्रश्रितं च स्वचिन्तिते। देशस्य तस्य पुण्यत्वाद्देहं तच्चातिवाहिकम् आधिभौतिकताबोधं नानयन्निर्मलाशयः। तावन्मात्रप्रबोधोऽसौ नाधिकं बोधमागतः। चिन्तयित्वासितं कार्यं बभूव प्रकृतेर्हितः। श्रीराम उवाच। अदेहं प्रसरत्येतच्चित्तं कार्ये कथं मुने। आतिवाहिकसंवित्तेर्बोधः स्यात् कीदृशोऽधिकः। श्रीवसिष्ठ उवाच। सङ्कल्पपथिकत्वेन यथान्तः पुरवासिनः। इदं मनः प्रसरति तथास्य प्रश्रितं मनः। भ्रमे स्वप्ने मनोराज्ये मिथ्याज्ञाने कथा श्रुतौ। यथा मनः प्रसरति तथा तत्प्रश्रितं मनः। पतन्ति तु शरीरं तद् आतिवाहिकमुच्यते। आधिभौतिकधीर्भाति विस्मृत्यात्रैव कालतः। ते तदान्तर्धिमायाते सर्परज्जु भ्रमोपमे। आधिभौतिकदेहेऽस्मिन् शिष्यते त्वातिवाहिकः। आतिवाहिक एषोऽङ्ग निपुणं प्रविचार्यताम्। चिन्मात्रव्यतिरेकेण यावदत्रान्यदस्ति नो। देशाद्देशान्तरप्राप्तौ यन्मध्ये संविदो वपुः। चिन्मात्रस्यास्य तद्रूपमनन्तस्यैकरूपिणः।
क्व द्वैतं क्व च वा द्वेषः क्व रागादि तु कथ्यताम्। सर्वं शिवमनाद्यन्तं परो बोध इति स्मृतः। निर्मनो मननं शान्तमासितं बोध उत्तमः। आतिवाहिकदेहस्थो न तं बोधमुपागतः। विपश्चित्तद्विबोधोऽसौ ददर्श विसरन्मनः। आतिवाहिकबोधेन गर्भवासोपमं तमः। तमसोऽन्ते विरिञ्चाण्डकवाटच्छेदभूतलं वज्रसारं हेममयं कोटियोजनविस्तृतम्। तदन्ते प्राप सलिलं तस्मादष्टगुणं ततः। कपाटभूम्यैव समं स्थितमर्णवपृष्ठवत्। तमतीत्य ततः प्राप तेजोऽर्कगणभीषणम्। प्रलयाग्निघनज्वालापिण्डकोटरभास्वरम्। दाहशोकादिमुक्तेन वपुषा मानसेन तत्। तत्र गच्छन्त्यबुबुधे वहनं पूर्ववासितम्। ऊह्यमानो विवेदासावात्मानं त्वातिवाहिकम्। चित्तमात्रात्मनः स्वस्य किं वोह्यत इत्यपि। इति बोधेन धीरात्मा तं ततारानिलार्णवं प्राप तद्विततं व्योम तस्माद्दशगुणं स्थितम्। तदतिक्रम्य स प्राप ब्रह्माकाशमनन्तकम् यत्र सर्वं यतः सर्वं यन्न किञ्चिच्च किञ्चन। मनसा प्रभ्रमंस्तत्र दूराद्दूरतरं ययौ। तेन दृष्टं च पृथ्व्यापस्तेजो वायुस्तथा जगत्।
पुनः संसाररचनाः पुनः सर्गाः पुनर्दिशः। पुनर्महीधरा व्योम पुनर्देवाः पुनर्नराः। पुनः पञ्चमहाभूतपर्यन्ते ब्रह्म निर्घनम्। पुनस्तत्र जगन्त्युच्चैः पुनः सर्गाः पुनर्दिशः। ब्रह्माकाशस्ततः सर्गाः पुनरन्ये त्वनिष्ठिताः। इत्यसौ विहरन् दीर्घकालमद्यापि संस्थितः। स्वनिश्चयाच्चिराभ्यस्तान्नासौ विरतिमेतिः। अन्तो नैवास्त्यविद्यायाः सा हि ब्रह्मैव सत्यता। वस्तुतो नास्त्यविद्येह ब्रह्मण्यविकलात्मनि। इदं दृश्यमविद्येयमित्यात्मैष विकासितः। यद्यथा जाग्रति स्वप्ने दृष्टं द्रक्ष्यसि पश्यसि तत्तथा ब्रह्म सच्छान्तमासीदस्ति भविष्यति। घनतमः प्रविलोकनचक्रकम् क्रमजगत् प्रतिभानमिदं महत्। परतया प्रतिभात्मतया नया। न च सदङ्ग न वाप्यसदाकृति। तेष्वेव तेष्विव च तेषु तनूतरेषु ब्रह्मोदरेषु चिरदूरतरं जगत्सु। सोऽद्याप्यसंविदत तत्त्वतया तयोच्चैः। खण्डेषु रङ्कुरिव राघव बम्भ्रमीति।
इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणस्य उत्तरार्धे अविद्योपाख्यानान्तर्गत विपश्चिदुपाख्याने ब्रह्मगीतासु ब्रह्माकाशविपश्चिज्जगच्चन्द्रदर्शनं नाम अष्टाविंशत्युत्तरशततमः सर्गः। अब आगे इस Yoga Vasishtha महारामायण के निर्वाण प्रकरण के उत्तरार्ध के 126, 127 और 128 में सर्ग में उन मरे हुए विपश्चितों के संसार भ्रमण का तथा उत्तर दिशागामी विपश्चित के भ्रमण का विशेष रूप से वर्णन इन तीन सर्गों में किया गया है। विपश्चित शब्द का अर्थ होता है विद्वान। अमरकोश में जैसे कहा ना, विद्वान विपश्चित दोषज्ञ, विद्वान विपश्चित, और तीसरा नाम है, पर्याय शब्द है दोषज्ञ। संसुधि संसुधि कोविदो बुधः, कोविदः जो वेदों को जानने वाला है, कु माने वेद, उसको जानने वाला कोविद बुधः, धीरो मनीषी ज्ञः प्राज्ञः संख्यावान पंडितः कविः, धीमान् सूरिः कृति कृष्टिर्लब्धवर्णो विचक्षणः, दूरदर्शी दीर्घदर्शी श्रोत्रियच्छान्दसौ समौ। तो विपश्चित माने अपनी बुद्धि से अंतर्यामी परमात्मा का विचार करने वाला। चक्षु के आगे संसार दिखता है और चक्षु के पीछे जो चक्षु को देखने की शक्ति देता है, उस अंतर्यामी को आत्मा, चित्त अथवा परमात्मा इत्यादि नामों से कहते हैं। तो जो विपश्चित नहीं है, जो अविद्वान है, जो केवल बाह्य भौतिक दृष्टि से ही देखता है, वो तो जैसे भगवान शंकराचार्य ने कहा ना शतश्लोकी में, देह स्त्री पुत्र मित्रानुचर हय वृषास्तोष हेतुर्ममेत्थम।
सर्वे स्वायुर्नयन्ति प्रथितमलममीमांसमीमांसयेह। एते जीवन्ति येन व्यवहृतिपटवो येन सौभाग्यभाजस्तं प्राणाधीशमन्तर्गतममृतममुं नैव मीमांसयन्ति। देहस्त्रीपुत्रमित्रानुचरहयवृषा स्तोषहेतुर्ममेत्थम्। देह स्त्री पुत्र मित्र अनुचर माने नौकर और गाय, घोड़े, बैल, ये सब मेरे तोष के हेतु हैं, ऐसा भ्रांत लोग समझते हैं। भ्रांत लोग विशेष रूप से यही समझते हैं कि यह हमारा जो देह और मेरी स्त्री और मेरे पुत्र, मित्र और भृत्य, नौकर और घोड़े और बैल आदि यही हमारे सुख के साधन हैं। पुराने ज़माने में घोड़े बैल होते थे और अभी वर्तमान में मोटर, स्कूटर, हेलीकॉप्टर वगैरह, यही हमारे सुख के साधन हैं। ऐसे ही भ्रामक विचारों से सब प्राणी अपने इस अमूल्य मानव जीवन को मांस की मीमांसा करते हुए, मांस का विश्लेषण करते हुए ही व्यतीत कर देते हैं। परंतु ये सब जिस आत्मा के सहारे जीवन जी रहे हैं, जिसके अनुग्रह से व्यवहार के लिए समर्थ हो रहे हैं, जिसकी कृपा से ही सौभाग्यशाली बने बैठे हैं, उस अंदर रहने वाले अदृष्ट इलेक्ट्रिसिटी की तरह अथवा वाईफाई की तरह जो अंतर्यामी है, उस प्राणाधीश अमृत तत्व आत्मा का विचार ही नहीं करते। श्री राम जी ने पूछा, हे मुनिश्रेष्ठ, हे गुरुदेव, तदनंतर वे विपश्चित उन दिगंतों में तथा द्वीपों और सागरों, काननों और पर्वत भूमियों में जाकर क्या करते हुए निवास करते रहे? श्री वशिष्ठ जी महाराज ने कहा, हे वत्सराम, उनमें से एक विपश्चित क्रौंच द्वीप के सीमाभूत पर्वत के पश्चिमी तट पर एक हाथी के द्वारा दांतों एवं गंडस्थलों से उस पर्वत की शिला पर कमल की तरह पीस डाला गया। उसका कचूमर निकाल दिया एक हाथी ने।
दूसरे विपश्चित को, जिसका शरीर क्षत विक्षत हो गया था, एक राक्षस ने उसे आकाश मार्ग से ले जाकर समुद्रवर्ती बड़वानल में झोंक दिया, जिससे वह वहीं जलकर भस्म हो गया। और तीसरे विपश्चित को एक विद्याधर इंद्र सभा में ले गया और वहां उसने इंद्र को प्रणाम नहीं किया, जिससे कुपित होकर इंद्र ने उसे वहीं शाप दे दिया। उस शाप से वह जलकर भस्म हो गया। और जो चौथा विपश्चित था वह कुशद्वीप की सीमा पर स्थित पर्वत की तलहटी में बहने वाली नदी के कछार में बड़ी सावधानी से जा रहा था, परंतु किसी महाबली मगर ने उसके आठ टुकड़े कर दिए, जिससे वह मर गया। इस प्रकार वे चारों भूपाल विपश्चित दिगंतों में जाकर मृत्यु को प्राप्त हो गए। मृत्यु के पश्चात उन विपश्चितों की संबित ने, यानी अंतश्चेतना ने, पूर्व संस्कारवश आकाशात्मा बनकर आकाश में ही पृथ्वी मंडल को देखा। फिर दृश्य और दर्शन के मध्य में भूमंडल का अनुभव ही जिसकी आकृति है, उस अविद्या की निष्ठा अर्थात अविद्या की इयत्ता को देखने के लिए वे द्वीप द्वीपांतरों में भटकते रहे। हे राघव, उनमें जो विपश्चित पश्चिम दिशा की ओर चला था, वह सातों द्वीपों तथा सातों महासागरों को लांघ कर घन भूमि पूर्वोक्त स्वर्णमयी भूमि में जाकर पहुंचा और वहां उसे भगवान जनार्दन के दर्शन हुए। फिर उन्हीं भगवान से अनुपम ज्ञान अर्थात ब्रह्म विद्या, पराविद्या प्राप्त करके उसी स्थान में पांच वर्ष तक समाधिस्थ हुआ बैठा रहा। तदनंतर वह देह का परित्याग करके निर्वाण को प्राप्त हो गया। और पूर्व दिशा में गया हुआ जो विपश्चित था, वह पूर्णिमा के चंद्रमंडल के निकट अपने शरीर को स्थापित करके उसमें चंद्रत्व की भावना करता रहा।
और फिर चिरकाल के बाद जब उसका पूर्व शरीर नष्ट हो गया, तब वह चंद्रलोक में ही स्थित हो गया। हे राजकुमार राम, दक्षिण दिशागामी जो विपश्चित था, वह शालमली द्वीप में जाकर अपने शत्रुओं की जड़ उखाड़ करके आज भी वहीं राज्य कर रहा है। और उत्तर दिशा को प्रस्थान करने वाला जो विपश्चित था, वह सप्तमाम्बुधि अर्थात सातवें सागर के पार जो जो स्वादुदक नाम का जो मीठे जल का समुद्र है, उस सागर में जाके पहुंचा, जिसमें चंचल एवं विशाल तरंगें किल्लोलें कर रही थीं। वहां उसने एक मगर के पेट में एक हजार वर्ष तक निवास किया। उस समय वह उसी मगर के पेट का मांस खाकर जीवन निर्वाह करता रहा। इस प्रकार जब वह मगर राज मर गया, तब वह उसके पेट से निकलकर दूसरे मगर की तरह समुद्र के बाहर आया। तदनंतर हिम के समान स्वच्छ जल से भरे हुए उस सागर की अस्सी हजार योजन की विस्तार वाली घनी भूमि को लांघ कर वह दस हजार योजन के विस्तार वाले एक विशाल मैदान में पहुंच गया, जिसकी भूमि स्वर्णमयी थी और मध्य भाग बहुत बड़ा था। उसमें देवता लोग विहार करते थे। वहीं उसकी मृत्यु हो गई। उस भूमि में देवगणों के मध्य मरने से उस विपश्चित को उसी प्रकार उत्तम देवत्व की प्राप्ति हो गई, जैसे अग्नि के बीच में पड़ा हुआ काष्ठ क्षण भर में ही अग्नि रूप हो जाता है। फिर वह एक प्रधान देवता होकर उस लोकालोक पर्वत पर गया, जो कि भूमंडल रूपी वृक्ष का थाला जैसा स्थित था। हे रामभद्र, उसका दिगंत दर्शन रूपी पूर्व संस्कार उसे पूर्णतया अभ्यस्त था ही। अतः वह उस उत्कृष्ट निश्चय से प्रेरित होकर ज्यों ही आगे बढ़ा, त्यों ही उस लोकालोक गिरी के शिखर से अंधकारमय गर्त में जाके गिर गया।
वहां उसने देखा कि पर्वत शिखर सरीखे विशालकाय मांसभक्षी पक्षी उसके उस देव शरीर को नोच नोच करके खा रहे हैं और पूर्व चिंतित दिगंत दर्शन के कार्य में उसका मनोमय शरीर ही प्रसार कर रहा है, क्योंकि जहां उसकी मृत्यु हुई थी वह प्रदेश परम पावन था। इसी कारण उस निर्मल हृदय वाले विपश्चित को अपने सूक्ष्म शरीर में आदि भौतिकता का बोध तो नहीं हुआ, परंतु मन के व्यापार से रहित शांत स्थिति रूप उत्तम बोध की प्राप्ति नहीं हुई। उसे तो आतिवाहिक शरीर का यानी सूक्ष्म शरीर का ही विशेष रूप से ज्ञान था। इसी कारण उसने अपने मन को आगे बढ़ते हुए देखा। आतिवाहिक ज्ञान से उसे गर्भवास तुल्य अंधकार दिख पड़ा। उस अंधकार की समाप्ति पर ब्रह्मांड कटाह रूपी भूखंड दृष्टिगोचर हुआ, जो वज्र सदृश सारवान घनीभूत स्वर्णमय और करोड़ों योजन विस्तार वाला था। उसके बाद उसे उस भूखंड से आठ गुना विस्तार वाला जल दिखाई दिया, जो ब्रह्मांड कटाह की भूमि के समान समुद्र की पीठ की भांति स्थित था। उसे पार करने के बाद वह एक तेजयुक्त स्थान में जा पहुंचा, जो प्रलयाग्नि की घनीभूत लपटों के पिंडीभूत कोटर के समान चमकीला था और जहां बहुत से सूर्य अपना प्रकाश फैला रहे थे, जिससे वह अत्यंत भीषण लग रहा था। उस तेजस आवरण में वह दाह शोक आदि से रहित मनोमय देह से विचरण कर रहा था।
इतने में उसे ऐसा भान हुआ कि वह वायु रूप आवरण में आ पहुंचा है। उस समय उसे यह ज्ञात हुआ कि मेरा सूक्ष्म आत्मा ही ले जाया जा रहा है और वह चित्त मात्र आत्मा किस प्रकार ले जाया जा रहा है यह भी मालूम हुआ। ऐसे ज्ञान के बल से उस धीरात्मा ने उस वायु सागर को भी पार किया। उसके बाद वह उससे भी दस गुने विस्तृत शून्य स्थान में जा पहुंचा और फिर उसे भी लांघ कर वह असीम महान आकाश में प्रविष्ट हुआ। आकाशस्थलिंगात, जिससे, जिसमें सब कुछ विलीन हो जाता है, जिससे सब कुछ आविर्भूत होता है। यतो वा इमानि भूतानि जायन्ते, येन जातानि जीवन्ति, यत् प्रयन्ति अभिसंविशन्तीति। जिससे सब कुछ आविर्भूत होता है तथा स्वयं जो कुछ भी नहीं है और सब कुछ है, सत भी है असत भी है, उस महान आकाश में मनोमय देह से भ्रमण करता हुआ वह बहुत दूर चला गया। वहां उसने पृथ्वी, जल, तेज, वायु तथा जगत देखा। फिर संसार की रचनाएं, अनेक सृष्टियां और दिशाएं दृष्टिगोचर हुईं। तत्पश्चात पर्वत, आकाश, देवता, मनुष्य और पंच महाभूतों के अंत में घनीभूत आकाश दिख पड़ा। पुनः जगत, दिशाएं, आकाश और दूसरी अव्यवस्थित सृष्टियां भी परिलक्षित हुईं। इस प्रकार दीर्घ काल तक विहार करता हुआ वह आज भी वहीं स्थित है। चिरकाल से अभ्यस्त हुए अपने जगत सत्यता रूप निश्चय से वह विरत नहीं हो रहा है, क्योंकि अविद्या का अंत तो है ही नहीं।
विद्याञ्च विद्याञ्च यस्तद्वेदोभयगुंसः अविद्यया मृत्युं तीर्त्वा विद्ययामृतमश्नुते। कर्म और उपासना का एक साथ सामरस्य करके जो अनुष्ठान किया जाता है, उसी से ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति होती है। केवल अविद्या का, केवल बाह्य विद्याओं का आश्रय लेने से अविद्या का नाश नहीं होता, क्योंकि अविद्या का तो अंत ही नहीं है। किंतु जब उसकी सत्यता जान ली जाती है, तब वह भी ब्रह्म रूप ही हो जाती है। वास्तव में तो पूर्णात्मा ब्रह्म में अविद्या है ही नहीं, क्योंकि असत का, अंधकार का कोई अस्तित्व नहीं होता है। केवल प्रकाश के अभाव का नाम ही अविद्या अथवा अंधकार है। प्रकाश हुआ कि अंधकार गया, विद्या आई तो अविद्या गई। अन्यथा यह दृश्य है, यह अविद्या है, यह तो उसकी कल्पना मात्र ही है। हे राघव, वह विपश्चित आज भी तत्वज्ञान न होने के कारण उन पूर्व दृष्ट स्थानों में ही तथा उन्हीं के सदृश अन्य सृष्टियों तथा वनखंडों में अपनी वासना की उत्कटता के कारण चिरकाल से दूर से दूर बारंबार भ्रमण कर रहा है।